हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जिन लोगों के शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी और थकावट हो जाती है उनका इलाज हम कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरे पास ऐसे बहुत लोगों के कमेंट्स और मैसेज आते हैं इंस्टाग्राम पे, जो लोग मुझसे बोलते हैं कि सर हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी है, बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती है, कुछ भी करने का मन नहीं करता, चलने फिरने का मन नहीं करता, जहाँ बैठ गए वहाँ बैठे रहने का मन करता है, उठने का मन नहीं करता। और कई बार हम बुक्स पढ़ने जाते हैं तो बुक्स पढ़ते पढ़ते हमें नींद आ जाती है, बहुत ज़्यादा हम परेशानी झेल रहे हैं। कोई ऐसी दवा बता दीजिए जिससे ये परेशानी हमेशा के लिए हल हो जाए और हम ठीक हो जाएं पूरी तरीके से। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको परेशान नहीं होना है। ये समस्या सिर्फ आपकी ही नहीं है, बहुत लोग ऐसे आते हैं यहाँ पे जिनको बहुत प्रॉब्लम है इस थकावट और कमजोरी से, वो भी ऐसे ही आपकी तरह परेशान हैं। मैं उन्हें सिर्फ दो दवाएं देता हूँ और इन दो दवाओं से उनकी प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाती है। वो खुद बताते हैं आके, सर हम पूरी तरीके से अब ठीक हैं। तो मैं उनको कौन सी दवाएं देता हूँ ये मैं आपको आगे बताऊंगा, उन दवाओं को कैसे लेना होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा, और उन दवाओं का कोर्स कितने दिनों का है और उसका रिजल्ट कितने दिनों में देखने को मिलेगा ये भी हम जानेंगे। साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि आखिरकार कमजोरी होती क्यों है, क्या कारण है कमजोरी होने के, और इसके लक्षण भी बताऊंगा कि आप कैसे पहचान कर सकते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा कमजोरी हो चुकी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि क्या कारण होते हैं शरीर में कमजोरी होने के। तो दोस्तों, कारण बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ मेजर कारण मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। देखो, जो लोग खान पान सही से नहीं करते हैं, यानी कि टाइम पे खाना नहीं खाते हैं, सुबह नाश्ता किया और फिर सीधा रात को खाना खाते हैं, ऐसे लोगों में डेफिनेटली कमजोरी होगी। या फिर वो लोग जो लोग खाना तो तीन टाइम का या दो टाइम का खाते हैं, लेकिन पोषक तत्व उन खानों से पूरी तरीके से उन्हें नहीं मिल पाता। या तो वो सिर्फ दाल चावल खाते हैं, सलाद वगैरह का इस्तेमाल नहीं करते, अलग अलग सब्जियों का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसके कारण उन्हें कमजोरी होती है। और जो कारण होता है वो होता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी। शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी जब हो जाती है तब शरीर में कमजोरी आने लगती है। या फिर जो लोग बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, टेंशन लेते हैं हमेशा, उन लोगों को बहुत ज़्यादा कमजोरी अपनी चपेट में लेती है।
या फिर उन लोगों को कमजोरी होती है जिनकी नींद पूरी नहीं होती है, वो ज़्यादा सोते नहीं हैं, जिसकी वजह से भी उन्हें कमजोरी का शिकार होना पड़ता है। और जो लोग किसी बीमारी से उभरे हों, जैसे कि टाइफाइड, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया या फिर कोई भी ऐसी बीमारी जिससे शरीर कमज़ोर होता है, तो उसके बाद उन्हें कमजोरी हो जाती है। कमजोरी होने के इसके पीछे का कारण यह है कि उस दौरान वो सही से पोषक तत्व नहीं ले पाते, सही से खाना पीना नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उन्हें ये कमजोरी होती है। और जो लोग बाहर का फास्ट फूड ज़्यादा खाते हैं, घर का खाना खाते ही नहीं है, उनको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखी जाती है, क्योंकि बाहर के खाने से उन्हें पूरे पोषक तत्व, विटामिन्स नहीं मिल पाते हैं, जिसके कारण वो भी कमज़ोर हो जाते हैं। तो ये जो है सारे कारण हैं जिसकी वजह से शरीर में कमजोरी होती है। अब इसके क्या लक्षण हैं, कैसे आप पहचान सकते हैं कि आपको कमजोरी हो गई है या आपके किसी फैमिली मेंबर या फिर आपके किसी रिलेटिव को कमजोरी हो गई है। देखिए, बहुत ही सिंपल बताऊंगा तरीका पहचानने का। जिन लोगों को कमजोरी होती है उनकी सांस बहुत ज़्यादा फूलती है, थोड़ा सा चल लेंगे सांस फूलने लगेगी क्योंकि उनके शरीर में कमजोरी है। बहुत ज़्यादा उन्हें चक्कर आएगा, तो अगर उन्हें बहुत ज़्यादा चक्कर आता है तो भी आप समझ सकते हैं कि उन्हें कमजोरी है। और जिन लोगों के शरीर में कमजोरी होती है उन्हें बहुत ज़्यादा नींद आती है, तो अगर किसी को नींद बहुत ज़्यादा आ रही है तो ये भी समझा जा सकता है कि उन्हें कमजोरी है। या फिर बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती है तो ये भी सिम्टम्स हैं कि उन्हें कमजोरी है। बहुत लोगों के शरीर में कपकपी होती है, हाथ पैर झंझनाते हैं बहुत ज़्यादा और कोई भी काम एक्टिव से नहीं कर पाते, जैसे फुर्ती में हो जाता है कोई भी काम वो वैसे नहीं कर पाते, तो ऐसे में भी आप समझ सकते हैं कि वो बहुत ज़्यादा कमजोरी में हैं। ये सारे लक्षण पहचानने के लिए बहुत है कि किसी को कमजोरी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका इलाज कैसे कर सकते हैं हम बहुत ही आसानी से। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, सिर्फ दो दवाओं की ज़रूरत हमें पड़ेगी। इन दो दवाओं में से जो पहली दवा है उसका नाम है Lycost red syrup. Lycost red syrup 200 ml की पैकिंग में आता है और इस 200 ml की पैकिंग का जो प्राइस है वो है एक सौ अस्सी रुपये, यानी one hundred eighty rupees only. Company इसे बनाती है एस्ट्रोलैब और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है multivitamins, multi minerals, folic acid, iron, lycopene, antioxidant and methylcobalamin. इन सारी दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो दवा है ये आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। चाहो तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो। इसकी आपको एक बोतल लेके आनी है, इसे आप नोट डाउन जरूर कर लें या फिर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो ताकि इसे खरीदने में आसानी हो। अब जो इसमें दूसरी दवा इस्तेमाल होगी उसका नाम है सुप्राडिन टैबलेट। सुप्राडिन टैबलेट एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में पंद्रह टैबलेट होती हैं और इस पंद्रह टैबलेट का जो प्राइस है वो है साठ रुपये, यानी सिक्सटी रुपीज़ ओनली। कंपनी इसे बनाती है बायर और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है multivitamin, minerals, trace element and amino acid. इन दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है। इसे भी नोट डाउन जरूर कर लें या फिर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। इसकी एक स्ट्रिप लेके आनी है, इसे भी आप ऑफलाइन खरीद सकते हो या फिर ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो। ये दोनों दवा आपको लेके आना है। अब मैं आपको बताता हूँ इन दवाओं को लेना कैसे होता है। देखो, लाइकोस्ट रेड सिरप पाँच से सात एम एल सुबह, पाँच से सात एम एल शाम को खाना खाने के बाद आपको लेना है। सुप्राडिन टैबलेट को आपको रात को सोने से पहले एक टैबलेट पानी के साथ लेना है। इस तरीके से इस दवा को यूज़ करनी है। अगर आप बच्चों को देना चाहते हो, जिन बच्चों को कमजोरी हो गई है बहुत ज़्यादा, तो उन बच्चों को आप दे सकते हो जिनकी उम्र पाँच साल से तेरह साल के बीच है। उन बच्चों को आपको ढाई एम एल लाइकोरेस्ट सिरप सुबह शाम के हिसाब से देना है खाना खाने के बाद। और सुप्राडिन टैबलेट में से आधी टैबलेट देनी है रात को सोने से पहले। इस तरीके से इन्हें ये दवा देनी है बच्चों को। अब ये दवा कब तक यूज़ करनी है? इस दवा को आपको एक से डेढ़ महीने तक यूज़ करना है। और इसका रिजल्ट आपको कितने दिन में देखने को मिलेगा? इसका रिजल्ट आपको सिर्फ हफ्ते भर में देखने को मिल जाएगा। आपके शरीर में पहले से ज़्यादा बदलाव होने लगेंगे, आप खुद महसूस करोगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये दवा किन्हें नहीं लेना है। ये दवा चार साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं देना है, बस बाकी आप सबको दे सकते हो। अब हम जानते हैं कि इस दवा से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, वैसे इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखा जाता, लेकिन किसी किसी में हो सकता है कि प्रॉब्लम हो जाए, इसलिए मुझे साइड इफेक्ट बताना ज़रूरी है। जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपके शरीर पे चकत्ते पड़ने लगे, खुजली होने लगे या फिर दाने होने लगे, तो ऐसी कंडीशन में आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको पतली लैटरिन होने लगे बहुत ज़्यादा तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपकी लैटरिन बहुत ज़्यादा टाइट होने लगे, कब्ज़ की प्रॉब्लम बनने लगे, तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये दवा सूट ना हो तो फ़ौरन इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले एक बार नज़दीकी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।